हेलो दस्तों आप सबका स्वाग आते हैं आपके अपने यूटूब चैनल पे मैं जांफर बेपारी आज आपके लिए लाया हूँ टॉप 10 बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 15,000 के प्राइस में तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना तो बात करते हैं मेरे टॉप 10 बेस्ट स् इसमें आपको देखने को मिल जाता है 4GB RAM, 64GB ROM और इसमें आपको 6.5 inch का HD Plus डिस्पले भी मिल जाता है आपको बैक साइड में ट्रिपल क्यामरा देखने को मिल जाएगा और सामने सेल्फी के लिए 18MP का फॉरंट क्यामरा दिया गया है इसमें आपको 4230 की एमेज बैटरी दी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 4GB RAM, 64GB ROM और इसमें आपको 6.4 inch का HD Plus डिस्पले भी दिया गया है आपको बैक साइड में ट्रिपल क्यामरा और सामने सेल्फी के लिए 8MP का फॉरंट क्यामरा दिया गया है आपको इसमें 5000 की एमेज बैटरी भी दी गई है इसमें आप आपको Qualcomm Snapdragon 450 का प्रोसेसर भी दिया गया है और यह प्रोसेसर 1.8 GHz पर क्लॉक है परफॉर्मस की बात करते हैं तो आपको मुबाल यूज करने में कोई प्रॉबलम या कोई दिक्कत नहीं आए और यह मुबाल आता है 12,999 रुपय में अब बात कर लेते हैं आटिवे नंबर क तो आटिवे नंबर पर मैंने रखा है Realme 5 Pro को इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 4GB RAM, 64GB ROM और Expandible Up to 256GB तक इसमें आपको 6.3 इंच का Full HD दिस्पेले देखने को मिल जाएगा आपको बैक साइड में 48MP का Quad क्यामरा दिया गया है, Selfie के लिए 16MP का Front Camera दिया गया है 4035 MHz की ब 20 GHz पर क्लॉक है, और इसमें आपको 20W का Fast Charger भी मिल जाता है, और आपको Realme 5 Pro 14999 के प्राइस में आपको मिल जाएगा, साथवे नंबर पर आता है Vivo Z1 Pro, इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 4GB RAM, 64GB ROM और इसमें आपको 6.53 इंच का Full HD दिस्प्ले भी दिस्प्ले भी दिय प्रेंट पर 32MP का सिल्फी क्यामरा दिया गया, आपको यहां पर 5000MH की लॉंग बैटरी भी दिए गई है, आपको इसमें मिल जाता है Qualcomm Snapdragon की तरफ से 712 का Octa-core processor, और इसमें साथ में साथ आपको 18V का Fast Charger भी दिया गया, और यह मुबाइल आपको 30,990 रुपे में आपको मिल प्रोम जो की काफी जादा है, इसमें आपको 6.59 इंज का Full HD डिस्पेर मिल जाएगा, आपको बैक साइट में 48MP का Quad क्यामरा दिया गया, सेल्फी के लिए 16MP का Front क्यामरा दिया गया, और इसमें आपको 4000MH की बैटरी भी दी गई है, इसमें आपको मिलता है क्रीम की तरफ से 8 910 का प्रोसेसर, इसका प्राइस है इंडिया में 14999 रुपे, जो की बजट के हिसाब से ये मुबाइल काफी ज्यादा बहतर है, पांचों नमर पर आता है सामसंग की तरफ से सामसंग गैलेक्सी M21, इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 4GB RAM, 64GB ROM, इसमें आपको 6.4 इंच क प्राउंग बैटरी धी गई है, जो की काफी बहतर है, इसमें आपको एक्जिनोस की तरफ से 9611 का ओक्तोकर प्रोसेसर मिल जाता है, और ये प्रोसेसर 2.3 के घार्स पर क्लॉक है, सामसंग गैलेक्सी M21 आपको मिल जाता है 13,499 रुपेज में, आप बात करते हैं, फोर्थ 4-inch का Full HD display, आपको बैक्साइट में 48MP का रेर क्यामरा दिया गया है, इसमें आपको मिल जाते है 6000MH की लंपी बैटरी, और इसमें आपको मिल जाता है एक्जोनोस की तरफ से 9611 का प्रोसेसर, सामसंग गैलेक्सी M30S आपको मिल जाता है 14,999 रुपेज में, अब बात कर लेते हैं, थर्ट नमबर की, तो थर्ट नमबर पर आता है, सामसंग ही तरफ से, सामसंग A15, इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 4GB RAM, 64GB ROM, और इसमें आपको दिया गया 6.4-inch का Full HD display, जिसमें आपको Super AMOLED display मिल जाएगा, आपको बैक्साइट में triple camera दिया गया है, सेल्फी के ल सामसंग A50 आपको इंडिया में 15,000 तक मिल जाएगा, अब बात कर लेते हैं दुसरे नमबर की, तो दुसरे नमबर पर माय ने रखा है Redmi Note 9 Pro को, इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 4GB RAM, 64GB ROM, इसमें आपको 6.67-inch of Full HD display मिल जाएगा, इसमें आपको 48MP का Quad camera दिया गया है, 16 16MP का front selfie camera दिया गया है, इसमें आपको मिल जाएगी 5020 mh की लंभी बैटरी, इसमें आता है Qualcomm Snapdragon के तरफ से 720G का processor, जो की काफी powerful है, इसमें आपको साथ में साथ मिल जाता है 18V का fast charger, Redmi Note 9 Pro आपको 13,999 रुपीज में मिल जाएगा, आप बात कर लेते हैं नमबर एक की, तो नमब Xiaomi की तरफ से Realme 6, इसमें आपको देखने मिल जाएगा 4GB RAM, 64GB ROM, इसमें आपको दिया गया है 6.5 inch का full HD display, इसमें आपको बैक साइड में 64MP का quad camera दिया गया है, सेलफी के लिए 16MP का front camera दिया गया है, इसमें आपको मिल जाती है 4030 mh की बैटरी, इसमें आपको मिल जाता है Mediatek G 90T processor जो की काफी powerful है, और यह processor 2.05 GHz पे clock है, इसमें आपको मिल जाता है 90Hz का ultra smooth display, इसमें आपको 30V का fast charger भी दिया गया है, और इसमें आपको side fingerprint sensor भी दिया गया है, Realme 6 आपको 13,999 रुपेस में मिल जाएगा, जो की price के हिसाब से काफी powerful और काफी अच्छा mobile phone है, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, आपको क्या लगता है इन मूबाइल के बारे में comment box में बता दीजिए, अगर आपने वीडियो का भी तक लाइक ने का तो लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe कर दीजिए, क्योंकि मैं तो इसे latest videos लाता रहूँगा और आपको इस latest videos मिल जनेंगे, क्या नाड़े के रे, भाई ने बोला करने का तो करने का, पागले गया, चल्ट